कुछ रिक्वेस्ट की थी, तो उसी के विषय में आज जो है हम लेके चलते हैं। Dental ENT ailments cure them naturally. जी हाँ, चाहे दांतों के रोग हैं, आंखों के, नाक के, कान के, सभी रोगों का जो उपाय है आपको अपने घर में ही बहुत आसानी से उपलब्ध है। उसके लिए मेडिकल स्टोर जाने की आपको आवश्यकता नहीं है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेंटल प्रॉब्लम की। आजकल इवन ये कोरोना का जो भी ब्लैक फंगस जो सेकेंडरी इन्फेक्शन जिसे कहा जा रहा है, तो उसमें भी ये सभी जो है क्षेत्र प्रभावित हो रहे हैं। दांतों में जो है प्रॉब्लम आ रही है, आंखों में इचिंग और स्वेलिंग और रेडनेस की समस्या देखी जा रही है, साथ साथ हमारे नोज में, ईयर में, इस तरह से ये समस्याएं, इन समस्याओं का सामना ना करना पड़े आपको, तो उसलिए कुछ ऐसे उपचार जो दिनचर्या में आप रेगुलरली अगर करेंगे तो उससे आपकी ये समस्याएं जो है बहुत ही आसानी से नेचुरली ठीक हो जाएंगी। तो सबसे पहले दांतों की बात करते हैं। दांतों में अक्सर जो है चीस लगना, दांतों का हिलना, ब्लीडिंग होना और कुछ भी ठंडा गर्म लगना, तो ये बहुत सारी समस्याएं आ, आ, कहने को ये बहुत छोटी हैं, लेकिन हमारा जीवन इससे दूभर हो जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको नोट करना पड़ेगा कि एक बायविडंग पाउडर जो आपको आयुर्वेदिक शॉप से मिलेगा, तो हमें क्या करना है, 10 ग्राम्स बायविडंग पाउडर लेना है और 10 ग्राम्स फिटकरी लेनी है। जी हाँ, 10 ग्राम्स ऑफ बायविडंग पाउडर जो आपको किसी भी आयुर्वेदिक शॉप से उपलब्ध हो जाएगा, और अमेज़न इत्यादि से भी आप जो है ऑर्डर कर सकते हैं या जो भी आयुर्वेदिक शॉप से। और 10 ग्राम्स हमें फिटकरी लेनी है और इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को हमें 3 लीटर वाटर में जो है बॉयल करने के लिए गैस पे चढ़ा देना है। अब ये बॉयल होते होते जो है क्या कहते हैं, from Veena ji, it has helped me a lot. ये सेशन के बाद आपका फीडबैक लेंगे वीना जी, ज़रूर बताइएगा। तो 10 ग्राम फिटकरी एलम जिसे बोलते हैं, 10 ग्राम बाय विडंग पाउडर और 3 लीटर पानी में आपको उसको बॉयल करना है जब तक वो 1 लीटर हो जाए। ये देखिए मैंने भी बनाया हुआ है, क्योंकि जैसे ही दांत में कोई समस्या होती है यह तो ये रेगुलरली मैं घर पे बना के रखती हूँ और it has saved like my family's visit to the dentist. या रियली चाहे दांतों का हिलना है, चाहे ब्लीडिंग है या चीज है या टीस है, कोई भी। और याद रखिए कि जो हिलते हुए दांत भी हैं वो भी पत्थर की तरह मजबूत हो जाएंगे और आप भूल जाएंगे कि कभी आपको दांत की समस्या थी। तो ये आपका जो है 1 लीटर का आपका जो है ये एक तरह से मेडिसिन बन गई है। अब इसको जो है आप सुबह और शाम जो है मुंह में इसका कुल्ला करना है, यानी कि इसको मुंह में रखना है थोड़ी देर। जैसे रात को बेड टाइम पे आप सोने जाएं तो जब कुछ नहीं खाना है, याद रखिए इसके काढ़े के करने के बाद आप आधा पौना घंटा कुछ खाएंगे नहीं, आपको बस सिंपल जो है माउथ वॉश की तरह इसको मुंह में भरना है और थोड़ी देर इसको जो है चारों तरफ चलाना है और उसके 2 4 5 मिनट में आपको इसको कुल्ला कर देना है। तो इस तरह से आप 2-3 बार करेंगे और एक बार करने से ही आपको उससे बहुत राहत मिलेगी। तो ये बना के रखिए। डेंटल हेल्थ का कल क्वेश्चन आया था, तो यदि वो सुन रहे हैं जिन्होंने ये प्रश्न किया था, दांतों की सभी समस्याओं का इस प्रकार से निवारण। अब चलते हैं आईज पर। आईज का जो है मैं पहले भी बता चुकी हूँ, लेकिन ये जो है सेशन स्पेशली मैंने जो है डेंटल, ईयर, नोज, थ्रोट सारे एलिमेंट्स जो हर घर में कुछ ना कुछ, चाहे बच्चों को लीजिए या बड़ों को, ये समस्याएं हमें सताती रहती हैं। और अब तो ये जो सेकेंडरी इन्फेक्शन ऑफ कोविड है, इसमें जो आईज का जो है इचिंग और रेडनेस इत्यादि जो है काफी केसेस देखने को आ रहे हैं। तो इससे पहले वो आपके जो है संक्रमण फैले, आप उसका उपाय करें। आंखों के लिए ये मैंने क्या कहते हैं त्रिफला वाटर है। त्रिफला वाटर जो है जिसको हमें बनाना है, आपको एक चम्मच, छोटा चम्मच जो है एक कप इतने पानी में रात को सोक करना है त्रिफला वाटर। और सुबह याद रखिए कपड़े से छानना है ताकि वो इतना उसमें महीन करना ही ना रह जाए, जिससे कि आंखों पे आपके थोड़ा सा रड़क जिसे बोलते हैं वो लगे। तो कपड़े से, मुस्लिन क्लॉथ से आप इसको छानिए त्रिफला वाटर को। और फिर इसको जो है जिस तरह से आप शौच आदि से निवृत्त होके सिंक पर ब्रश के लिए जाते हैं, तो make it a part of your life. आपको ये पानी, त्रिफला का पानी लेना है, मुंह में पानी भरना है। सबसे पहले सादा पानी, आपको मुंह में पानी भर के इस तरह से मुंह फूल जाएगा। और फिर उसके बाद ये त्रिफला वाटर जो है एक एक आंख पे कम से कम चार पांच बार स्प्लैश कीजिए। और अगर आप ये प्रोक्योर कर सके, ये आई कप जो मेरे हाथ में देख रहे हैं, तो ये आई कप और भी ज्यादा बेनिफिशियल है कि अगर आप इसको मंगा लें, ऑर्डर कर लें या कहीं केमिस्ट से आपको मिल जाए, तो इस कप में आधा कप भर के त्रिफला वाटर आपको आइस पर लगाना है इस तरह से, फिर ऊपर करके कम से कम 10-15 बार आंखों को खोलना बंद करना है। यही प्रक्रिया आप जो है ये पानी फेंक देंगे, फिर पानी भरेंगे और दूसरी आंख से इस तरह से करेंगे। तो इस प्रकार से 2-3 बार आपको जो है त्रिफला वाटर से अपना आई वॉश आई वॉश कप से या फिर आप ऐसे ही वाटर को स्प्लैश करके आप कर सकते हैं। आंखों के लिए भोजन का भी ध्यान, बल्कि सभी एलिमेंट्स के लिए भोजन का भी सुधार करना बहुत आवश्यक है। अब नोज की बात करते हैं, नोज और जो कि ये वायरस हमारे नोज से इन्फेक्शन एंटर करके साइनसिस इत्यादि में, तो उसके लिए जो लोग जल नेति, सूत्र नेति इस समय कर सकते हैं तो वो लोग उसका अभ्यास शुरू कर दें। और साथ साथ जो है ये देखिए बादाम रोगन, आप इसको ड्रॉपर की सहायता से चार चार पांच पांच बूंदे आप एक एक नॉस्ट्रिल में रेगुलरली डालिए। आ, ये भी डाल सकते हैं आप आलमंड ऑयल, या फिर आप जो है देसी घी गुनगुना करके उसके चार चार पांच पांच बूंदे आप नॉस्ट्रिल्स में daily, make it a part. ये सारी बातें आप अपनी दिनचर्या का हिस्सा बना लीजिए, ताकि अगर अव्वल तो जो इन्फेक्शन है वो आपके भीतर आएगा नहीं, और आ गया है तो वो टिक नहीं सकेगा। और इसके साथ साथ सरसों का तेल भी आप जो लोग थोड़ी सी इचिंग बर्दाश्त कर सकते हैं, क्योंकि सरसों का तेल थोड़ा लगता है तीखापन उसका, फिर उससे आंख में पानी, नाक में पानी, लेकिन वो फायदा करता है। ये सभी तीनों चीजें जो मैंने बताई हैं नाक में रेगुलरली डालने के लिए, इससे जो है आपका ल्यूब्रिकेशन होगा म्यूकस मेम्ब्रेन में, और अगर जो फंगल इन्फेक्शन इत्यादि कुछ होने की संभावना भी होगी तो वो भी खत्म हो जाएगी। कानों के लिए जो है इस समय जो है आ, कानों को भी ध्यान रखने के लिए हमारा ट्रेडिशनल ओल्ड एज जो उपचार हम करते आए हैं, वही आपको सरसों के तेल में आपको दो तीन कलियों को पकाना है, तो वो आपका एंटीवायरल और anti bacterial, anti fungal oil तैयार हो जाएगा। और उसको जो है आपको दोनों कानों में आपको जो है दो दो तीन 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 बूंदे, चार चार बूंदे डालनी है और कॉटन से उसको फिर बंद कर देना है। और जब ये आप डालेंगे कान में तो थोड़ी देर लेटे रहेंगे, और इसी तरह से जब नाक में भी आप ऑयल डालेंगे तो डालने के बाद आप दो चार मिनट लेटे रहें और फिर उठे। तो इस प्रकार से बहुत सारे जो हमारे दांतों की समस्या, आंखों की, नाक की, कान की, इस प्रकार से घर पे बैठे हुए आपको कोई हॉस्पिटल, कोई डॉक्टर, कोई मेडिसिन की आवश्यकता नहीं है। Make it a part of your routine और इस तरह से आप इससे राहत पा सकते हैं। आज एक ये तो हुई हमारे ENT ailments और डेंटल केयर के बारे में। अब इसके साथ साथ भोजन में आपको जो है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि जैसे ही आपको कोई भी तकलीफ सताती है, चाहे किसी प्रकार की भी हो, तो तुरंत आप फास्टिंग पे आ जाइए। तुरंत देखिए, जब रोग आते हैं तो वो हमें चेताते हैं कि हमने कहाँ गलती करी है, तो उस गलती को सुधारने का समय है, ना कि दवाइयों द्वारा और गलतियां करने का। याद रखिए, इस समय जो ब्लैक फंगस या म्यूकोमाइकोसिस जो हो रहा है वो उन लोगों को हो रहा है जिन्होंने स्टीरॉइड्स और खूब मेडिसिन्स और कोमॉर्बिड सिचुएशन के चलते तो उनकी इम्यूनिटी एकदम डाउन हो गई। तो इसीलिए आसपास हम तो आ, अंदर बाहर बैक्टीरिया, वायरस, फंगस से चारों तरफ से घिरे हुए हैं, बल्कि हमारा जो है 90% मेकअप है जो हमारे 10% ही अपने सेल्स हैं, बाकी 90% तो पैथोजेंस ही हैं, लेकिन वो हमें कभी नुकसान नहीं पहुंचाते क्योंकि हमारी भीतर की इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग होती है। लेकिन जैसे ही हम मेडिसिन इत्यादि टॉक्सिक मैटर खा के अपनी जो है इम्यूनिटी सप्रेस करते हैं, तो फिर इन वायरसेस, फंगस, बैक्टीरिया जो है वो कहीं से भी कोई भी आकर हमारे भीतर जो है इन्फेक्शन पैदा कर देता है, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी उससे लड़ नहीं पाती। आ, तो इस तरह से आपको भोजन का अपना बहुत ध्यान रखना है कि प्रतिदिन जो है, मैंने जैसे बताया, एलिमिनेटिव ड्रिंक आपको लेनी है ताकि आपके टॉक्सिन्स जो है, देखिए टॉक्सिन से हम बच नहीं सकते, टॉक्सिक मैटर तो हमारे भीतर आएगा ही, अनजाने में चाहे आए, क्योंकि पॉल्यूशन हवा में है और पानी में भी न जाने कुछ कई बार पॉल्यूटेंट्स आ जाते हैं, और उसके बाद जो है हम भोजन खाते हैं, फलों सब्जियों में अनजाने में कितनी सफाई करने के बाद भी जो है एंटीऑक्सीडेंट ये क्या कहते हैं पेस्टिसाइड्स इत्यादि हमारे भीतर चले जाते हैं। और साथ साथ ये तो अनजाने में टॉक्सिक मैटर आता है, लेकिन जानबूझकर हम कितना टॉक्सिक मैटर जानते हैं, डालते हैं अपने भीतर, जब हम जो है ये एनिमल फूड्स बहुत खाते हैं, जब हम डेयरी फूड बहुत खाते हैं, जब हम रिफाइंड फूड्स बहुत खाते हैं, तो याद रखिए ये जो रिफाइंड और फैक्ट्री से जो आते हैं पैकेट्स और बॉटल्स और टेट्रा पैक्स में हमारे घर में, they are loaded with harmful chemicals and they are gonna suppress our immunity terribly. So उनको हमें प्रयोग नहीं करना है, ताजा बना हुआ खाना खाना है। जैसे कल भी मुझसे किसी ने प्रश्न किया था कि कॉलोन क्लेंजिंग सूप हम चार पांच दिन, जी नहीं, आप ताज़ा बनाइए, the food should come directly from the kitchen to the dining table. अगर आप फ्रिज में रख के स्टोर करके अगर आप खा रहे हैं तो याद रखिए उसकी न्यूट्रिएंट वैल्यू आपको नहीं मिलेगी। आ, तो इसीलिए आपको जो है भोजन का और न्यूट्रिशन का और ताज़ा पका हुआ भोजन, प्राकृतिक भोजन और कम तला भुना और रिफाइंड फूड जैसे रिफाइंड सॉल्ट, शुगर और रिफाइंड जो है ये ग्रेन्स जो है, होल व्हीट खाइए, होलसम फूड खाइए विद द ब्रांड, कनक समेत चावल खाइए। तो इस तरह से अपनी daily रूटीन में आप जब अगर कॉन्शियस ईटिंग करेंगे तो आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो जाएगी, आपको कभी किसी इन्फेक्शन से डरने की जरूरत ही नहीं है। और साथ ही साथ आपको जो है आ, कुछ प्राकृतिक प्रयोग जो है वो घर पे ही रहते हुए आप करने से आप अपनी इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं। ऐसे ही एक प्राकृतिक चिकित्सा के प्रयोग हॉट फूड बात की मैं करूंगी। जिन लोगों को भी हाई बीपी की मेडिसिन खा रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगी कि ये हाई बीपी की मेडिसिन, हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि ये मेडिसिन धीरे धीरे, चाहे वो डायबिटीज की हो, चाहे वो हाई बीपी की हो, चाहे वो ब्लड थिनर हो, ये सब हमें धीरे धीरे अपने डॉक्टर की सलाह से टेपर करनी है, कम करनी है। और हाई बीपी कैसे कम होगा? जब आप हॉट फुट बाथ लेंगे। हॉट फुट बाथ लेने का एडमिन धीरेन्द्र जी से मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि इसका पिक्चर हॉट फुट बाथ का शेयर कर दें। Thank you admin. तो हॉट फुट बाथ जो है, हमें इसको करने के लिए क्या करना है, हमें सबसे पहले एक दो ग्लास पानी पी लेना है। अभी कल ही हमारे एक साधक से बात हुई, मैंने कहा आप हॉट फूड बाथ ले रहे हो तो बीपी कुछ कम हुआ? तो उन्होंने कहा नहीं। तो मैंने कहा आप हॉट फूड बाथ कैसे लेते हो? वो बोली मैं एसी कमरे में लेती हूँ। तो याद रखिए इस तरह से अगर आप प्रयोग करेंगे तो आपको लाभ नहीं होगा। आपको जब भी प्रयोग करना है तो नेचुरल एनवायरनमेंट, जैसे बहुत तेज पंख, पंखा नहीं हो, एसी नहीं हो, आप अपने बाथरूम में ये जो है प्रयोग कर सकते हैं। और उसमें करना क्या है, एक दो ग्लास पानी पिए, उसके बाद जो है अपने सिर पर वेट टॉवल रखना है और खूब तेज गर्म पानी जो है आपको अपने चेयर पे बैठ के और सामने बाल्टी रख के जितना तेज गर्म होगा, बस याद रखिए जले नहीं, जितना बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन गर्म से गर्म उसमें जो है घुटनों तक आपका बाल्टी का जितना पानी पूरी भर लीजिए, घुटनों तक आपके आएगा। और फिर अपना पूरी बॉडी और बाल्टी आपको ऐसे कंबल से लपेट लेनी है कि आपकी पूरी बॉडी कवर हो जाए और पूरा जो है आपका बाल्टी भी उस कंबल के भीतर आ जाए।
ये प्रयोग, और आपने सर पे गीला टॉवल रखा ही हुआ है, ये पूरा का पूरा प्रयोग जो है हमारा 20 मिनट का है। और 10 मिनट के अंदर आप देखेंगे कि आपका जो पानी है जिसमें पैर डाले हुए हैं वो थोड़ा ठंडा हो जाएगा, तो वो पानी आपको मग से दो चार मग्स बाहर निकालेंगे और फिर उसमें खूब तेज गर्म जो है व्यक्ति पानी, ये इसमें किसी मदद की जरूरत होगी, कोई आपके साथ सहायता करे ताकि उस आप पैर आपके उसी पानी में होंगे, साइड से पानी निकाल के उसमें और तेज गर्म पानी डालना है। इसका पर्पस क्या है कि लगातार वो जो टेम्परेचर है गर्म वो बना रहे और आपको खूब तेज पसीना आए और आपके जो है त्वचा से सारा जो है विकार निकले पसीने के रूप में, और आपके जो हृदय पर भार है, जो ब्लड प्रेशर, जो रक्त भार ऊपर की ओर है, याद रखिए जब हम पैर गर्म पानी में डालेंगे तो वहां की ब्लड वेसल्स डायलेट होंगी, तो ऊपर का रक्त भार नीचे की ओर जाएगा, तो इस तरह से आपका जो ब्लड प्रेशर है वो नेचुरली डाउन आएगा। तो और इसके 20 मिनट की क्रिया के बाद आपको एंडिंग करनी है। जो सबल व्यक्ति है आपको सादे पानी से सिर से स्नान कर लेना है तुरंत हॉट फुट बाथ से निकलकर। और जो थोड़े दुर्बल है या नहीं स्नान कर सकते तो उनको पैर पर सादा पानी डाल लें और पूरी बॉडी को गीले भिगोए तौलिए से वाइप ऑफ कर ले। तो इस प्रकार से ये पूरा जो हॉट फुट बाथ है, याद रखिए ये बहुत ही चमत्कारी प्राकृतिक चिकित्सा का, जल चिकित्सा का एक प्रयोग है। इसको कौन-कौन सी जो है कंडीशंस में हम कर सकते हैं? बीपी तो मैंने बताया। अब यदि आपको थकावट हो रही है, अपने मन में ये लग रहा है कि आपको जो है बुखार होने वाला है, लगता है ठंड लग गई है, सर्दी है, जुकाम है, चेस्ट में कंजेशन बना हुआ है, तो ऐसी कंडीशन में भी तुरंत यदि आप हॉट फुट बाथ ले लेते हैं तो आने वाली जो बीमारी है आपको बुखार होगा ही नहीं, उसका जो प्रभाव है जो शरीर पर आपके पड़ा है वो पहले ही हॉट फुट बाथ से कट जाएगा। तो जैसे ही पहला आपको लगे कि आपके शरीर में बहुत ज्यादा जो है फटीग हो रहा है और आपको लग रहा है कि बदन टूटा टूटा हो रहा है, हिम्मत नहीं है और जरूर मेरी तबीयत खराब होने वाली है या बुखार आने वाला है, तो उससे पहले ही आप हॉट फुट बाथ ले लें। इसके साथ साथ इंसोम्निया, इस समय जो है जो स्ट्रेस और टेंशन और फियर का माहौल है, तो कई लोग एंजाइटी वश रात को सो नहीं पाते हैं, तो ऐसे लोगों को भी रात को सोने से पहले जो है अपना हॉट फूड बाथ लेके जब सोएंगे तो उनको बहुत ही अच्छी नींद आएगी। और इस प्रयोग में भी हर प्रयोग की तरह भोजन का अंतराल आवश्यक है। आपको अगर हल्का भोजन किया है, आपने नाश्ता किया है, तो उसके एक घंटे बाद ये प्रयोग करें। और यदि आपने फुल मील, जैसे रात को अगर आप सात बजे डिनर किया है तो दस बजे तक आराम से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और इस प्रयोग के बाद अगर दिन में किया है तो उसके आधे घंटे बाद आप कुछ भी खा पी सकते हैं। तो इस प्रयोग से चमत्कारी लाभ आपको जो है होगा, तो इसको जरूर अपनाएं। और बहुत सारी एलिमेंट्स जो हैं, चाहे माइग्रेन है, even migraine, headache, insomnia, cough and cold, chest congestion, high blood pressure, देखिए सिंपल सा प्रयोग और इसके कितने लाभ हैं और इसमें जो है बहुत आसानी से आप कर सकते हैं, तो अवश्य इसे करें। और इसी के साथ I think now I should take questions, ताकि आपकी कोई अगर समस्या है उसका हम समाधान करें। Can you can hot foot bath be used in controlled BP? जी हाँ, अगर अगर आपको कोई ऐसी कंडीशन मैंने जैसे बताई कि आपको लग रहा है कि कुछ हरारत है, कफ कोल्ड है या थकावट है, बहुत ज्यादा थक गए हैं, तो जरूर लेके उसको हॉट फूड बाथ लेके आप सोएंगे तो वो जो बेचे, बेचैनी आपके हाथ पैरों में होती है, रात को कई बार सो नहीं पाते, तो वो नहीं होगी। तो डेफिनेटली आप ले सकते हैं, कोई भी व्यक्ति ले सकता है।